जी न्यूज़ ने सोनिया गांधी और राहुल गांधी गांधी परिवार के खिलाफ पूरा युद्ध छेड़ दिया। ऐसा लग रहा था कि प्रधानमंत्री मोदी नहीं है, राहुल गांधी हैं और सोनिया गांधी हैं। हुई तो छत्तीसगढ़ पुलिस ने आई जी मेरठ को शिकायत दर्ज करवाई है कि उनकी पुलिस ने जी न्यूज़ के एंकर रोहित की गिरफ्तारी में बाधा उत्पन्न की, जबकि गिरफ्तार करने के लिए छत्तीसगढ़ पुलिस के पास वारंट था, कानूनी वारंट। दोस्तों नमस्कार, मैं मनोज कुमार शर्मा एक बार फिर आपके बीच में azad hind awaaz न्यूज़ के लिए। जी हां दोस्तों, खबरें तो चलनी चाहिए थी इन खबरों पर, जो खबरें मैं आपको बता रहा हूं यहां डाल करके। खबर यह है कि प्रदेश के अठारह बस स्टेशनों को बेच देगी सरकार। अब केंद्र सरकार देश भर के राष्ट्रीय राजमार्ग बेच करके चालीस हजार करोड़ रुपए इकट्ठे करेगी। अब बड़े सरकारी बैंक और बीमा कंपनियों को बेचने की तैयारी हो गई है। पुलिस के पचास से अधिक सेवाओं को निजी हाथों में सौंपने की तैयारी हो गई है। पूरे देश में सरकारी स्कूलों का निजीकरण हो जाएगा। पचहत्तर करोड़ में बिकेगा रेलवे स्टेशन। निजी हाथों में होगी पुलिस की दो दर्जन सेवाएं। चालीस I T I का निजीकरण होगा। ये खबरें आपको जो देख रहे हैं आप यहाँ पर, वो कहीं इसके बारे में किसी media ने या किसी ने चर्चा नहीं की होगी। media में जी न्यूज़ में आज चर्चा थी एक ऐसे पत्रकार के बारे में, जो पत्रकार जो था जिसके बारे में वारंट निकल चुका था छत्तीसगढ़ की सरकार के द्वारा, पुलिस पहुंच गई थी और उसके बारे में आज पूरे दिन चर्चे चलते रहे, लेकिन जो मेन मुद्दे थे वो कहीं पीछे छूट जाते हैं। पता नहीं कुछ media ऐसा बन गया है या हम लोग कुछ ऐसे बन गए हैं जिनके हाथों में हथियार थमाने की भी कोशिश की जा रही है। उस खबर पर भी आएंगे, लेकिन आज जी न्यूज़ के उस पत्रकार के बारे में बात करेंगे जिसमें जो है जिसने राहुल गांधी की एक क्लिप चलाई। जी न्यूज़ का वो पत्रकार जिसको गिरफ्तार करने के लिए गाजियाबाद में पुलिस पहुंची और उसके बाद छत्तीसगढ़ की पुलिस के साथ उसकी जो थी मुठभेड़ चालू हो गई। इस कदर मुठभेड़ चालू हो गई कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार, योगी सरकार को लग रहा था कि अगर इस आदमी को उठा लिया, जिसका नाम लेना मैं अपनी जुबान पर लाना अच्छा नहीं समझता, ऐसे एंकर को जो नौकरी के लिए देश को दांव पर लगा दे, तो ऐसे एंकरों को नौकरी छोड़कर छोड़ देनी चाहिए जिसने गलत बयानी की। छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ पुलिस ने इस बारे में जिस तरह से उसे ले जाया गया, यू पी के पुलिस के द्वारा अनियंत्रित स्थान मतलब स्थानांतरित किया गया, पुलिस में काफ़ी धींगा मुश्ती हुई, तो छत्तीसगढ़ पुलिस ने आई जी मेरठ को शिकायत दर्ज करवाई है कि उनकी पुलिस ने जी न्यूज़ के एंकर रोहित की गिरफ्तारी में बाधा उत्पन्न की, जबकि गिरफ्तार करने के लिए छत्तीसगढ़ पुलिस के पास वारंट था, कानूनी वारंट था। उसको जो था ठेंगा दिखा दिया गया योगी की सरकार के द्वारा।
ऐसा ही कुछ अर्नब गोस्वामी के मामले में हुआ था, ऐसा ही कुछ कंगना राणावत के मामले में हुआ था। जब कंगना राणावत के गिरफ्तारी के वारंट निकले थे तो इस सरकार ने कंगना राणावत के विवादित बोलों को सपोर्ट करने के लिए उन्हें जेड श्रेणी की सुरक्षा प्रदान कर दी थी। इसी तरह से रोहित को भी जो है अब सुरक्षा दे दी गई, या राज खुलने का ऐसा डर था कि शायद रोहित को छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ पुलिस उठा ले गई तो पता नहीं कौन सा राज खुल जाएगा, शायद उस नेता का राज खुल जाए कि उसने पढ़ी हुई स्क्रिप्ट बोली थी, या ये बोला था, या किसी के कहने पर बोला था, या प्रोग्राम से स्क्रिप्ट मिली थी। छत्तीसगढ़ पुलिस जो थी केवल इसके इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन करने वाली थी कि राहुल गांधी के जो बयान को जो था मॉर्फ करके सरेआम इस तरह से क्यों चलाया गया। अब इसका जवाब शायद नहीं होगा। यह कानून व्यवस्था की सीधे सीधे मजाक उड़ रही है। भाई, जिस पार्टी के लोग सुप्रीम कोर्ट को सुप्रीम कोर्टा कह सकते हैं, वो न्यायपालिका और संविधान की इज्जत करेंगे कहां? क्या आप उम्मीद करते हैं कि वो इज्जत करेंगे? यही वो लोग हैं जो अपने हिसाब से कानून को तोड़ने मरोड़ने की एक मुहिम चलाए हुए हैं। कुछ media पत्रकार बिके हुए जिनसे एजेंडा चलवाना है हिंदू मुस्लिम का, आ, कुछ ऐसे लोग जो आ, मतलब केवल अफवाहें और फेक न्यूज़ चलाएं हिंदुस्तान की जनता को भरमाने के लिए, लेकिन वो चीज़ ना चलाएं जो चलानी चाहिए। वो चीज़ ना तो भारतीय जनता पार्टी का कोई आनुवांशिक संगठन करता है जो युवाओं के अधिकार मांगे, पुलिस के लिए भर्ती के लिए लोग पैदल चल रहे हैं, उसके बारे में किसी पत्रकार ने कोई स्टोरी की नहीं की। लेकिन जब छत्तीसगढ़ की पुलिस रोहित को गिरफ्तार करने पहुंची तब जी न्यूज़ ने सोनिया गांधी और राहुल गांधी गांधी परिवार के खिलाफ पूरा युद्ध छेड़ दिया। ऐसा लग रहा था कि प्रधानमंत्री मोदी नहीं है, राहुल गांधी हैं और सोनिया गांधी हैं। ऐसे पत्रकारों का दिमाग का दही निकलते हुए जब देखता हूं तो लगता है कि ये पत्रकार है ही नहीं, कहलाने लायक ही नहीं है। ना इन्हें हिस्ट्री के बारे में पता है, ना अर्थव्यवस्था के बारे में पता है, ना किसी के बारे में पता है। लेकिन जो तमाशा हुआ वो ज्यूडिशरी के गाल पर तमाचा था और सीधे सीधे लगा और पूरे देश ने इस चीज को देखा। दोस्तों, आप बताइए, क्या जब किसी अपराधी के खिलाफ वारंट जारी होते हैं किसी दूसरी स्टेट के, तो क्या वो स्टेट उसको ले जाने से रोकती है? विकास दुबे आपको याद होगा, जब यूपी की पुलिस उसको लेने आई थी तो एमपी की पुलिस ने क्या उसको रो, रोका था? लेकिन उसको योगी जी को रास्ते से हटाना था विकास दुबे को, इसलिए हो जाने दिया। और यहां रोहित जो हैं अब निशाने पर आ गए। हालांकि कुछ पत्रकार कह रहे हैं ये पत्रकारिता पर हमला है, जहां कांग्रेस कहती है कि स्पीच, फ्रीडम ऑफ स्पीच सबको होनी चाहिए, तो फ्रीडम ऑफ स्पीच का मतलब ये थोड़ी है कि फेक न्यूज चलाओ।
प्रज्ञा भी आ गई, सब कुछ आ गई, दुनिया भर की बात करने लगी। ये ऐसे पत्रकार जो हैं, लेकिन उन पत्रकारों के बारे में बात कौन करेगा? जुबैर जैसे पत्रकारों के बारे में, जुबैर के बारे में, जिस जुबैर के बारे में अंतर्राष्ट्रीय बदनामी हो रही है, पूरे विश्व में, कनाडा में प्रदर्शन हुए हैं उसके बारे में। ये वीडियो जरा देख लीजिए। ये वीडियो आपने देख लिया होगा कि हिंदुस्तान की कितनी एवोल्यूशन हो रही है द्वारा से, मतलब कितना गिर रहा है हमारे देश का media, जिसके बारे में कोई बात नहीं कर सकता। लेकिन ये जरूरी है दोस्त, भी बहुत जरूरी है। जी न्यूज़ के पत्रकार की गिरफ्तारी क्यों हुई, किस लिए हुई, किस लिए यूपी पुलिस ने उनको रोका, इसकी जवाबदेही तो जरूर बनती है, लेकिन जवाबदेही देगा कौन? देश का माहौल लगातार खराब होता जा रहा है। अब हजरत ख्वाजा मोइन मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह के खादिम सलीम के खिलाफ भी सख्त कार्रवाई हो। लेकिन इस तरह के बयान आते क्यों हैं? ऐसे लोगों के साथ भारतीय जनता पार्टी के रिश्ते होते क्यों हैं जिनका आतंकवाद से और आतंकवादियों से रिश्ता होता है? भारतीय जनता पार्टी क्यों ऐसे पत्रकारों को सपोर्ट करती है जो गलत न्यूज़ चलाते हैं? भारतीय जनता पार्टी की पुलिस क्यों सपोर्ट करती है ऐसे लोगों को जो लोग देश में नफरत घोल देना चाहते हैं? नमस्कार दोस्तों, अब जी न्यूज़ के पत्रकार की गिरफ्तारी कितनी सही है कितनी नहीं, ये नहीं कह सकते, लेकिन इस पर फैसला आप कीजिएगा कि कितनी सही है कितनी गलत है। नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। कौन है?